4 फ्लैट है, 4 फ्लैट में मेरा 3000 प्लांट है।
ओके
3000 प्लांट में 26 टन दोनों तरफ से मिला के हम 100 ग्राम डालते हैं।
ओके
गाछ का दोनों तरफ डालना पड़ता है।
ओके।
और
नीम की खली कितना डालते हैं?
नीम के खले बोले तो दोनों तरफ मिला के एक गाछ में आपको 10 किलो तक मिल सकता है, चांसेस रहता है।
अच्छा, अगर इसी तरह अगर फ्रूटिंग आएगा, ये देखिए तीन तीन करके निकला है।
जी जी जी।
नमस्कार साथियों, और पोमेग्रेनेट की खेती कैसे करते हैं आज हम इसके बारे में डिटेल से आपको बताएंगे। सर नमस्कार, आपका नाम बताइए।
नमस्ते। सिमसन तांती।
ओके सर, आप ये पोमेग्रेनेट की खेती कब से कर रहे हैं?
4 साल से कर रहे हैं सर।
4 साल से पोमेग्रेनेट की खेती करते हैं।
जी सर।
आप हमें ज़रा बताइए ये पोमेग्रेनेट की खेती कैसे करते हैं, ज़रा शुरू से बताइए।
शुरू से बोले तो अभी ये जो पोमेग्रेनेट है, मतलब हिंदी में बोले तो डालिम, डालिम का खेती।
ओके ओके
ये डालिम का खेती बोले तो अभी पहले पहले ज़मीन को तैयार करना है, हाल जोतना है।
ओके hmm
हाल जोतने से पहले मेरे को गोबर डालना है।
hmm
गाय का गोबर 1 एकड़ में कम से कम 3 लाड़ी डालना पड़ेगा और चूना 3 कुंटल डालना पड़ेगा।
ओके ओके
और डालने के बाद वो ज़मीन रेडी हो जाता है।
ओके
ज़मीन रेडी होने के बाद क्या है, हमको डिपलाइन करना है, पाइपलाइन, मतलब पौधा डालने से पहले हमको पाइपलाइन करना है पानी के लिए।
ओके okay ओके. सर पहले मैं ये जानना चाहता हूँ, क्या ये जो पोमेग्रेनेट की खेती भारत में, इंडिया में हमारा कहीं हर जगह पे कर सकते हैं?
हाँ, कहीं भी कर सकते हैं बोले तो मैं इधर देख रहा हूँ बेंगलोर में बहुत सी जगह में कर रहा है।
ओके
बेंगलोर पूरा देख रहा हूँ और चिकबल्लापुर साइड बहुत ये साइड में देखने के बाद हम भी शुरू किया है। आज 4 साल से देख रहा हूँ, बहुत ही अच्छा है मेरा ये हिसाब से।
ओके
पानी नहीं रुकना, मतलब ऐसा फ्लैट जमीन रहना कि पानी बारिश होया तो भी स्टॉक नहीं रहना, निकल जाना नाली में।
ओके। सर ये जो आपने बेड प्रिपेयर किया है, ये जो बेड का डिस्टेंस क्या है और ये पौधे से पौधे का डिस्टेंस क्या मेंटेन किया है आपने?
अभी ये रास्ता मैंने रखा दवा गया मारने के लिए, ये रास्ता 12 फीट है, 12 फीट और plant to plant difference 8 feet है।
ओके ओके, 12 फीट। Okay ओके. सर आपने जो ये पोमेग्रेनेट का प्लांट को प्लांटिंग शुरुआत में किया, उसको स्टार्टिंग में कैसे प्लांटिंग किया आपने?
प्लांट डालने से पहले 5 किलो गोबर पॉइंट टू पॉइंट में डाल के प्लांट डालने का पॉइंट मार्क किया है।
ओके अच्छा
वो मार्क में 5 किलो गोबर डालने के बाद उसमें आधा घंटा पानी छोड़ने के बाद प्लांट कर सकते हैं आप।
ओके। हाँ, उसके बाद क्या मेंटेन करना पड़ता है?
उसके बाद अभी पौधा डालने के बाद हफ्ता में 3 बार स्प्रे जाना पड़ता है, क्योंकि उसमें ना बैक्टीरिया आए ना कीड़ा खा जाए।
ओके ओके
सबसे ज़रूरी कीड़ा के लिए, वो कीड़ा अगर खा गया तो मेंटेनेंस करना पड़ता है।
ओके
हफ्ता में 3 बार स्प्रे जाना पड़ता है। और स्प्रे बोले तो दवा अभी कीड़ा के लिए बहुत तरीका से आता है, प्लॉकलैम बोल के नाम आता है, वो कीड़ा के लिए अच्छा दवा है, वो दवा यूज़ करते हैं हम लोग।
ओके, क्या स्प्रे करते हैं? ओके।
और वो बार में 3 बार हम यूज़ करते हैं।
ओके। ये पौधा डालने के बाद कितना साल के बाद क्रॉप ले सकते हैं?
पौधा डालने के बाद 2-2.5 साल के बाद ले सकते हो।
ओके।
नॉर्मल क्रॉप अभी नॉर्मल फर्स्ट टाइम आएगा जो, वो 7 से 10 किलो तक एक गाछ में सकता है,
ओके ओके। दूसरे साल ऐसा धीरे धीरे ऐसा करके करके बढ़ेगा।
बढ़ते जाएगा, 2 किलो 3 किलो 4 किलो ऐसे बढ़ते जाएगा।
ओके,
लास्ट एक गाछ में 25 किलो तक ले सकते हैं
ले सकता है। अच्छा, ये अभी जो ये पौधा है प्लांट कितना साल का है?
जी। ये 4 साल का प्लांट है।
4 साल का प्लांट है। अभी ये इस प्लांट में कितना उत्पादन मिल रहा है?
हाँ, मेरे को अभी मिल रहा है ये 25 किलो तक मिल रहा है जी।
मिल रहा है पर प्लांट। ओके ओके। अभी इसको कटिंग कैसा करना पड़ता है, कितना दिन के बाद प्रूनिंग करना पड़ता है ये?
अभी हम क्रॉप लेने के टाइम आया तो ये जो डीशूटिंग बोलता है इसको डीशूटिंग का जब हम थिनिंग करेगा, कटिंग करके फेंकेगा, उसके बाद फेंकने का साथ ही साथ एक ग्राफ से स्प्रे आता है ड्राईबैक के लिए, वो मारने का बाद
ओके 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 ओके। हम्म हम्म हम्म
एथ्रिल बोल के एक स्प्रे आता है, वो स्प्रे मारने के बाद पूरा लीफ निकल जाएगा।
हम्म हम्म ओके।
लीफ अगर पूरा निकल जाएगा तो जब लीफ निकलने के बाद हमको 1 महीना पानी का मेंटेन करना पड़ता है, पानी डीप में छोड़ना पड़ता है, कंटिन्यू आधा घंटा छोड़ना पड़ता है डेली।
हम्म हम्म अच्छा। ओके। डेली। ओके।
आधा घंटा डेली छोड़ने के बाद क्या है, सूट जब निकलने आए तो इस तरह सूट आ रहा है, देखिए इस तरह फूल का साथ लीफ का साथ फूल भी आएगा।
हम्म हम्म ओके ओके। अच्छा, वो वाला है।
हाँ, लीफ का साथ फूल भी आएगा, उसमें फूल मेंटेन करना रहे।
ओके। अच्छा, इस तरह आएगा।
हाँ, उस टाइम में थोड़ा हमको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि वो फूल अगर पानी कम मिल जाए तो झड़ जाता है, निकल जाता है।
अच्छा अच्छा, वो टाइम में क्या मेंटेन करना पड़ता है?
उस टाइम में पानी का ज़्यादा से ज़्यादा पानी का मेंटेन करना पड़ता है और कीड़ा से बचाना है, नहीं तो कीड़ा खा जाता है।
हम्म ओके।
उस टाइम में दवा हफ्ता में हमको 3 बार 2 बार जाना ही पड़ता है, एक दिन छोड़ के एक दिन में।
हम्म अच्छा, कौन सा दवा स्प्रे करते हैं? अच्छा।
प्लॉकलैम बोल के आता है, वो दवा स्प्रे करते हैं।
ओके ओके। उसके बाद
उसके बाद अगर फूल सही है, पानी खाली मेंटेन करना, दूसरा ऐसे कुछ करना नहीं पड़े।
3 दिन में एक बार पानी देना पड़ता है।
नहीं, 3 दिन में एक बार स्प्रे जाना पड़ता है।
3 दिन में एक बार स्प्रे है और पानी।
हाँ, और पानी बोले तो फूल रहने समय क्रॉप जब शुरू होता है तब हमको आधा आधा घंटा कंटिन्यू 15 दिन मेंटेन करना पड़ता है।
हम्म हम्म अच्छा,
उसके बाद जो है क्रॉप जब आ गया, क्रॉप जब सेटिंग हो गया, तब अगर क्रॉप आपको सेटिंग नहीं मिला है तो आप दूसरा एक फ्लावर बूस्टर बोल के स्प्रे है, वो मारने के बाद ऐसे फ्लावर फिर से निकलना शुरू हो जाएगा, उसको सेकंड क्रॉप बोलता है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, ये जो फ्रूटिंग आया है, ये खूबसूरत फ्रूटिंग है, स्टार्टिंग का पॉइंट में है।
हाँ जी जी।
ओके।
फिर से फ्लावर शूटिंग होने लगेगा, तब आपको क्या है ना, एक गाछ में आपको 10 किलो तक मिल सकता है, चांसेस रहता है।
हम्म। अच्छा, अगर इसी तरह अगर फ्रूटिंग आएगा, ये देखिए 3-3 करके निकला है, तो 10 किलो तक एक गाछ में आपको फ्रूटिंग मिलने का चांसेस रहता है।
जी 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 हाँ, चांसेस रहे। हाँ, और एक बात है, अगर फ्लावर
हम्म
ज़्यादा अगर ओवर अवेलेबल हो ना, तो 3 फ्लावर से एक फ्लावर रख के 2 फ्लावर को डिस्कनेक्ट करना पड़ता है, मतलब 2 निकाल देना पड़ता है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
2 निकालने से उसको ताकत अच्छा मिलता है, उसमें साइज आधा किलो तक आता है एक क्रॉप।
ओके ओके ओके।
ये अच्छा मेंटेन किया तो आपको एक गाछ में 10 से 15 किलो 25 किलो तक जाता है।
फ्रूटिंग देता है।
जी।
अभी के टाइम में कुछ दवाई या कुछ खाद का?
अभी वो क्रॉप लेने के
हम्म
बाद अभी जो दिख रहे हो आप, ये हम क्रॉप लेने के बाद गाछ को ग्रस्त बोल के रेस्ट छोड़ते हैं।
हम्म। ओके।
गाछ को कटिंग करने के बाद हम रेस्ट छोड़ देते हैं और साइड में ड्रेन खोदना पड़ता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
ड्रेन खोद के उसमें खाद थोड़ा डालना पड़ता है।
ओके।
खाद बोले तो वो बकरी का भेड़ी का जो गोबरा आता है वही डालता है।
हम्म हम्म।
हम एक गाछ को हम डाला है 10 से 12 किलो डाला है।
इसमें क्या डाला हुआ है सर? ये
ओ गोबरा बोले तो गाय का गोबरा और बकरी का गोबरा मिक्स करके 10 से 12 किलो एक प्लांट को डाला है।
मिक्स करके इसमें अच्छा डाला हुआ है। ये कितना, एक बार फ्रूटिंग लेने के टाइम कितना दिन तक डालना पड़ता है ये?
फ्रूटिंग लेने के बाद मतलब फ्रूटिंग लेने के बाद 1 महीने के बाद ही स्टार्टिंग करना, काटिंग करना।
ओके
काटिंग करने के बाद फिर गोबरा डालना।
ओके
गोबरा डालने के बाद ये देखिए, सबसे पहले ये चूना डाल रहा है।
ओके।
हाँ, चूना MOP बोल के नाम है खाद, और MJ super magnesium sulphate, और बेबिन इंडी बोले तो नीम का इंडी खाली।
हम्म हम्म। खली। अच्छा।
ये चारों मिला के हम बेड में इस तरह डाल रहे हैं। देखिए इस तरह बेड को खोदना पड़ेगा, ट्रेंच खोद के ऐसे plant to plant half kilo 100 gram
हम्म हम्म hmm hmm
एक पुआ करके गिराना पड़ता है। उधर 4 क्वालिटी है मेरे पास खाद।
हाँ, ओके ओके
चूना एक प्लांट को 1 किलो डालना पड़ता है और मैग्नीशियम सल्फेट वो 50 ग्राम, दोनों तरफ से मिला के हम 100 ग्राम डालते हैं।
ओके ओके ओके
गाछ का दोनों तरफ डालना पड़ता है।
ओके।
और
नीम की खली कितना डालते हैं?
नीम के खले बोले तो दोनों तरफ मिला के आधा किलो डालना पड़ता है,
अच्छा, एक पौधे में दोनों तरफ मिला के 1 किलो डालना पड़ता है, आधा किलो।
आधा किलो। हाँ, और MOP बोले तो दोनों तरफ मिला के 100 ग्राम डालना पड़ेगा
अच्छा, एक पौधे का दोनों तरफ से डालना पड़ता है।
जी, 100 ग्राम डालना पड़ता है,
अच्छा, ये तीनों चीज मिक्स करके साल में एक बार अच्छा प्रोडक्शन के लिए बहुत जरूरी है।
जरूरी है,
अच्छा, इस पिछले साल जितना मिला था एक गुना आपको ज़्यादा मिलेगा।
उससे एक गुना ज़्यादा ही मिलेगा जी जी।
ओके, लास्ट टाइम कितना प्रोडक्शन लिया था इस प्लांट, इस फार्म में?
इस फार्म में हम ये 4 फ्लैट है, 4 फ्लैट में मेरा 3000 प्लांट है।
ओके
3000 प्लांट में मैं 26 टन अच्छा प्रोडक्शन मिला है मेरे को।
ओके
मतलब अच्छा प्रोडक्शन के लिए हम और गाछ स्टैंड होने के लिए और सिस्टम कुछ गोबरा वगैरह कर रहा हूँ।
ओके
ये अभी गोबरा जो डालेंगे गाछ के स्ट्रेंथ के लिए, अगले साल चाहिए तो हमको 30 टन मिले, इस तरह उम्मीद है।
ओके ओके।